INDORE में युवा कांग्रेस के द्वारा की गई घोषणा के बाद युवा कांग्रेस में फूट नजर आ रही है। युवक कांग्रेस के कई पदाधिकारियों के इस्तीफे के बाद अब प्रदेश स्तर पर भी पदाधिकारी विरोध दर्ज करा रहे हैं। INDORE में युवक कांग्रेस के प्रशिक्षण शिविर सिंहनाद के आयोजन पर भी प्रदेश के पदाधिकारियों ने सवाल खड़े किए हैं। INDORE में युवक कांग्रेस की नई घोषित कार्यकारिणी पर विवाद खड़ा हो गया है। कार्यकारिणी की घोषणा के बाद ही युवक कांग्रेस में स्थानीय स्तर पर एक के बाद एक सवाल खड़े हो रहे हैं। युवक कांग्रेस की नाराजगी में अब खुलकर प्रदेश पदाधिकारी भी नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। INDORE में स्थानीय स्तर पर युवक कांग्रेस के पदाधिकारियों के द्वारा अपनी नाराजगी व्यक्त की गई है। युवक कांग्रेस के पदाधिकारियों का कहना है कि घोषित की गई कार्यकारिणी में उनसे ना तो पूछताछ की गई और ना ही उनके कार्यकर्ताओं को जगह दी गई। युवक कांग्रेस के स्थानीय कार्यकर्ताओं ने युवक कांग्रेस अध्यक्ष रमीज खान पर भी निष्क्रिय रहने के आरोप लगाए हैं। बाइट वहीं युवक कांग्रेस के प्रदेश पदाधिकारियों के द्वारा भी INDORE में आयोजित की जा रहे सिंहनाद कार्यक्रम को लेकर सवाल खड़े किए हैं। प्रदेश पदाधिकारियों का आरोप है कि INDORE में आयोजित हो रहे युवक कांग्रेस के इस कार्यक्रम में ना तो प्रदेश पदाधिकारियों को सूचना दी गई और ना ही उन्हें कार्यक्रम में बुलाया गया। कई पदाधिकारियों को कार्यक्रम के ठीक पहले सूचना पहुंचाई गई। ऐसे में अब पदाधिकारी प्रदेश स्तर पर इस मामले की शिकायत करने की बात कह रहे हैं। वहीं युवक कांग्रेस में खुलकर सामने आई नाराजगी के बाद बीजेपी ने भी युवक कांग्रेस पर निशाना साधा है। बीजेपी प्रवक्ता उमेश शर्मा का कहना है कि फिलहाल तो युवक कांग्रेस में ये शुरुआत है, अभी आने वाले समय में और भी कई इस्तीफे सामने आ सकते हैं।
नाराजगी है आप लोगों की युवा कांग्रेस में?
संगठन की जो चुनाव प्रणाली थी उसके माध्यम से दिसंबर 2020 में हम लोग निर्वाचित होकर आए थे और उसी का हम लगातार इस तरह से विरोध कर रहे थे कि जिस पद पर निर्वाचित मेहनत होकर आए हैं उसी पद पर नियुक्ति होना थी तो ये पहले ही हमें बता दिया जाता तो हम इतनी मेहनत नहीं करते, सदस्य नहीं बनाते। हम हज़ारों की संख्या में सदस्य बनाते हैं, फिर चुनाव प्रक्रिया में उनसे मतदान कराते हैं, निर्वाचित होते हैं। लेकिन जब इस प्रकार की प्रक्रिया के आसान करते हुए इन लोगों ने नियुक्ति करना चालू करी, इसका हमने विरोध किया। लेकिन संगठन ने लगातार इस मामले पे हमारे संज्ञान तो लिया कि जो प्रभारी थे प्रदेश के, उनने इस पूरे मामले पे संज्ञान नहीं लिया, हमसे चर्चा नहीं करी। और शहर अध्यक्ष की जो व्यवहार है लगातार गंदा होते जा रहा था। अपने कार्यकाल के दौरान बिल्कुल शून्य के बराबर उनके प्रदर्शन थे, किसी प्रकार का काम करते नहीं हैं और उसका ठीकरा इस तरह से फोड़ रहे हैं कि मेरे पास आ, संगठन में नीचे लोग नहीं हैं, इस कारण से उन्होंने नियुक्तियाँ करी है। और नियुक्ति में भी ऐसे कुछ लोगों को शामिल किया जो आपराधिक प्रवृत्ति के हैं और शहर के बाहर के लोग, ग्रामीण सीमा के हैं, जिसका विरोध ना केवल हमने किया बल्कि ग्रामीण के जो अध्यक्ष हैं उनने भी किया था। हमारी मांग थी कि इस नियुक्ति के अंदर सिर्फ एक वर्ग को विशेष को तवज्जो ना देते हुए, क्योंकि कांग्रेस की विचारधारा सबको साथ लेके चलने की, चाहे कोई भी धर्म का लोग हो, लेकिन इसमें कुछ चिन्हित वर्ग को ही तवज्जो दी थी, बाकी अन्य वर्ग को दरकिनार किया गया था। हमारी लगातार हम मांग कर रहे थे कि हमसे समन्वय बनाया जाए, क्योंकि केवल एक मैं नहीं था अकेले, मेरे अलावा चार उपाध्यक्ष, कई महासचिव, विधानसभा अध्यक्ष, इन सबकी इस पूरे विषय पर आपत्ति थी क्योंकि समन्वय नहीं बन पा रहा था। डेढ़ सौ जनों की लगभग नियुक्ति करी गई है और उसमें समन्वय शून्य है। हमारा किसी भी पदाधिकारी की उनके अलावा सहमति नहीं थी, इसलिए हमने सभी अट्ठारह जनों ने लगभग इस पर इस्तीफा दिया है। इस्तीफा केवल इस पद से दिया है अपने यूथ कांग्रेस के, कांग्रेस संगठन से हमें कोई हमेशा हम उसके साथ थे हैं, वो हमेशा काम करेंगे। उसका विषय आज ये आ रहा है कि संगठन को मजबूत करना हमारी भी जिम्मेदारी है और हमने संगठन को बताया है कि इन जो रमीज़ खान अध्यक्ष हैं, इनके साथ हम आगे कार्य करने बिल्कुल हम समर्थ नहीं हैं, हम काम नहीं कर पाएंगे, इसलिए अपने पद से इस्तीफा दिया है हमने।
क्या किसी बड़े नेता या प्रदेश अध्यक्ष के द्वारा आपसे आप लोगों से संपर्क करने की कोशिश की गई हो?
लगातार हमसे सभी जो नेता हैं वो बात कर रहे हैं और लगातार हम अपनी समस्या को बता भी रहे हैं, कहीं ना कहीं समाधान का बोल रहे हैं, लेकिन हमने इस्तीफा सौंप दिया है। हम इस पद पे रहते हुए काम नहीं कर सकते। किस प्रकार से रमीज़ खान का व्यवहार है काफ़ी ख़राब है और जो उनकी विचारधारा काफ़ी कट्टरता की है, हम उसके साथ काम करने में बिल्कुल असमर्थ है।
आपका नाम?
अभिजीत पांडे, महासचिव।
मेरे पास जावेद की भी बाइट है। जावेद भाई, युवक कांग्रेस का इंदौर में एक कार्यक्रम आयोजित हो रहा है सिंहनाद, उसमें आप लोगों को नहीं बुलाया है, क्या कारण है और क्या नाराजगी है इसे लेकर आप लोगों को?
ऐसा है कि मैं प्रदेश में वर्तमान समय में उपाध्यक्ष हूँ। प्रदेश उपाध्यक्ष यूथ कांग्रेस में एक बहुत बड़ी पोस्ट होती है और कहीं ना कहीं उसका सम्मान सभी ज़िले के पदाधिकारी करते हैं, जिला अध्यक्ष हो या ज़िले के पदाधिकारी हो। कल मुझे सुनने में आया कि सत्रह लोगों ने इस्तीफा दे दिया। सत्रह लोग ज़िले के पदाधिकारी थे, उसमें बहुत सारे ऐसे लोग नाम हैं जो ज़िले में कम से कम पाँच से छः सालों से युवा कांग्रेस का काम कर रहे हैं और संगठन को मजबूती प्रदान कर रहे हैं, लेकिन यकायक एकदम से उन सत्रह लोगों ने इस्तीफा दे दिया। तो ये ऐसा लगता है कि यदि एक व्यक्ति इस्तीफा देता तो समझ में आता कि वो अपने हित के लिए दे रहा है, दो लोग देते तो समझ में आता अपने हित के लिए दे रहे हैं, लेकिन सत्रह पदाधिकारियों ने, उसमें एक लड़का एक लड़की है और बाकी के लड़के हैं, उन्होंने सबने इस्तीफा दिया। तो कहीं ना कहीं ये साबित होता है कि संगठन को इसके ऊपर विचार करना चाहिए। और मेरा प्रश्न है तो मुझे भी इस कार्यक्रम की सूचना नहीं मिली। मैं आपको बताना चाहता हूं कि बहुत लेट सूचना दी गई। आखिर में जब हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी का हस्तक्षेप था इस मामले में, आ, मेरा घर 300 मीटर दूरी पर है, मतलब जिस जगह पर कार्यक्रम कराया जा रहा है, कांग्रेस के बड़े नेताओं को बुलाया जा रहा है, उससे उस कार्यक्रम की दूरी से मेरा घर 300 मीटर दूरी पर है। और क्या हम इससे साबित करना चाहते हैं? शहर अध्यक्ष के ऊपर उन्होंने आरोप लगाए हैं, तो कहीं ना कहीं इस मामले की जांच भी होना चाहिए। शहर अध्यक्ष जी क्या साबित करना चाह रहे हैं इंदौर शहर में, ये मेरा प्रश्न भी है।
क्या ये मान लिया जाए क्या ये मान लिया जाए युवक कांग्रेस में कहीं ना कहीं भी शुरुआती दौर में फूट पड़ी हुई है?
फूट डालने का काम कौन कर रहा है, इस पर विचार होना चाहिए संगठन के द्वारा। संगठन के लोग इस पर कमेटी बिठाएं। सत्रह लोगों ने इस्तीफा दिया है, इस्तीफा तत्काल मंजूर ना करें, इसकी मांग भी मैं प्रदेश अध्यक्ष जी से करूंगा और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी तक ये बात पहुंचाऊंगा कि सत्रह लोगों ने अगर इस्तीफा दिया है तो इससे कहीं ना कहीं युवा कांग्रेस कमज़ोर होने की कगार पर आएगी इंदौर शहर की। और कौन युवा कांग्रेस को कमज़ोर करने का काम कर रहा है, वो चाहे शहर अध्यक्ष हो या अन्य अन्य कोई व्यक्ति हो, सब पर विचार करना चाहिए।
आपका नाम बताओ।
जावेद खान, यूथ कांग्रेस प्रदेश उपाध्यक्ष।
युवक कांग्रेस में फूट पड़ गई है, एक साथ कई पदाधिकारियों ने इस्तीफा दिया और कई प्रदेश के पदाधिकारियों भी इस्तीफा देने की तैयारी में है। क्या लगता है कांग्रेस में आपसी अंतर्कलह चल रही है?
मुझे लग रहा है कि कांग्रेस पार्टी का ये प्रशिक्षण वर्ग जब से शुरू हुआ है और इसमें दिग्विजय सिंह जी के चरण कमल यहाँ पर पड़े हैं, तो जहाँ जहाँ पैर पड़े संतन के तहाँ तहाँ बंटा ढार। जिस समय दिग्विजय सिंह जी युवक कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षण दे रहे थे, उस समय इंदौर प्रेस क्लब के डायस के ऊपर लगभग आठ से दस जो प्रमुख कार्यकर्ता हैं और ऐसे कार्यकर्ता है कि जो इलेक्टेड हुए थे, जिनका सिलेक्शन वोटिंग के आधार पर हुआ था, ऐसे लोगों ने क्षुब्ध होकर इस्तीफा दिया और उन्होंने कहा है कि युवक कांग्रेस के जो अध्यक्ष रमीज़ राज हैं, शायद उनकी जो वर्किंग है वो रमीज़ रजा की जो वर्किंग है वो वर्किंग बहुत एक तरफा है और विशेष करके वो बहुसंख्यक क्षेत्र के और समुदाय के जो कार्यकर्ता हैं उनको निशाना बना रहे हैं और उनको उत्तरदायित्व नहीं सौंपा जाता है, कार्य विभाजन के अंदर उनकी उपेक्षा करी जाती है। तो मुझे लग रहा है कि अभी तो प्रथम चरण के इस्तीफे हुए हैं, ये इस्तीफों का सिलसिला अभी जारी रहेगा।
फिलहाल देखना होगा कि कांग्रेस के आला नेता व पदाधिकारी किस तरह युवक कांग्रेस के असंतोष को दूर करते हैं। इंदौर से अंशुल मुकाती की रिपोर्ट।